नमस्कार दर्शकों, Bandhan Samachar में मैं हूं ऋचा वर्मा और जैसा कि आप जानते हैं आज है 2 अक्टूबर। आज का दिन है बड़ा महान। आज ही के दिन दो फूल खिले थे जिनका नारा था करो या मरो और जय जवान जय किसान। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और भारत के दूसरे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी की। और इसी कड़ी में आज हमारे साथ मौजूद हैं अनिल शर्मा अनिल जी। तो आइए जानते हैं उनके क्या विचार हैं। नमस्कार सर, Bandhan Samachar में आपका स्वागत है।
नमस्कार।
और जैसे कि आप जानते हैं आज दो अक्टूबर है, महात्मा गांधी और लाल बहादुर शास्त्री जी का जन्मदिन है। तो आपके क्या विचार हैं, आप क्या कहना चाहते हैं?
महात्मा गांधी और लाल बहादुर शास्त्री जी पिछली सदी में 2 अक्टूबर के दिन दो ऐसे व्यक्तित्व हुए जिनका पूरे विश्व पर प्रभाव पड़ा। महात्मा गांधी आज हमारे बीच होते तो एक सौ बावन वर्ष उनकी उम्र होती और शास्त्री जी हमारे बीच होते तो उनकी उम्र 121 और ये लगभग 120 125 वर्ष के लगभग आज उनकी उम्र होती। शास्त्री जी ने बचपन में बहुत दुख सहे। एक प्रसंग मुझे याद आता है, शास्त्री जी प्राइमरी पाठशाला में पढ़ते थे और उनके अध्यापक ने एक टूर का कार्यक्रम बनाया ले जाने के लिए विद्यालय में, और उस टूर का शुल्क मात्र उस समय दस पैसा था। शास्त्री जी के बचपन का नाम नन्हे था, सब प्यार से नन्हे कहते थे। कहा, नन्हे तुम नहीं चलोगे। सब बच्चों ने दस दस पैसे जमा कर दिए, शास्त्री जमा ना कर पाए। अध्यापक ने सिर पर प्यार से हाथ फेरा, पूछा, नन्हे तुम क्यों नहीं चलोगे? शास्त्री जी की आंखों में आंसू भर आए थे और उन्होंने कहा था कि मेरे पास देने के लिए दस पैसे नहीं हैं। ऐसी गरीबी से निकलकर इस देश में उन्होंने प्रधानमंत्री तक का पद पाया और बड़ा गौरवशाली पद का उन्होंने निर्वहन किया। पाकिस्तान से युद्ध के समय उसको हराया और फिर ताशकंद समझौते में ताशकंद वो गए समझौते के लिए और वहाँ उनका निधन हो गया। शास्त्री जी के संबंध में मैं चार लाइन कहना चाहूँगा कि है नमन आपको बार बार, हे दृढ़ संकल्पी शक्तिवान, जय लाल बहादुर शास्त्री जी, जय जय जवान जय जय किसान। मैं राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को भी अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ। गांधी जी ने जो देश में असहयोग आंदोलन को शुरू किया, उसने पूरे देश को एक सूत्र में पिरोया।
और आज़ादी के आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। आप कल्पना करें, एक जमींदार परिवार का बालक जिसने बैरिस्ट्री पास की हो विदेश में और वो अपने देश में आकर देश की स्वतंत्रता के लिए सब कुछ छोड़कर एक धोती, एक लंगोटी में पूरे देश का भ्रमण करता है। और ये बड़े गौरव की बात है कि तेरह अक्टूबर 1931 को महात्मा गांधी हमारे इस नगर धामपुर में भी पधारे थे। मैं गांधी जी को याद करते हुए चार लाइन उनकी प्रस्तुत करना चाहूँगा कि सत्य का किया प्रयोग, अनुयायी बने लोग, आंदोलन असहयोग सिखलाया बापू ने। सत्य के किए प्रयोग, अनुयायी बने लोग, आंदोलन असहयोग सिखलाया बापू ने। हक की बात कहना, अन्याय नहीं सहना, आंदोलन करना ये बतलाया बापू ने। और उस आंदोलन की राह पर जब भारतवासी चले, ये देश आज़ाद हुआ। आज उन दो महान आत्माओं के जन्मदिन पर उनको मेरा शत शत नमन। जय हिंद, वंदे मातरम।
धन्यवाद सर, आपके विचार हमें बहुत अच्छे लगे
जी, Bandhan Samachar के लिए भी हार्दिक शुभकामनाएं इस आयोजन के लिए।
और धन्यवाद अपना कीमती समय हमें देने के लिए। धन्यवाद।
जी, धन्यवाद।
जैसा भी आपने देखा, हमारे साथ थे अनिल शर्मा अनिल जी और इसी कड़ी में हमारे साथ मौजूद हैं इरशाद धामपुरी जी। तो आइए जानते हैं उनसे उनके विचार। नमस्कार सर, Bandhan Samachar में आपका स्वागत है।
जी, बहुत शुक्रिया आपका।
सर, जैसा कि आप जानते हैं आज महात्मा गांधी जी और लाल बहादुर शास्त्री जी का जन्मदिन है, तो आपके क्या विचार हैं?
देखिए, सबसे पहले तो मैं अपने तमाम देशवासियों को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आज हमारे दोनों ही महापुरुष महात्मा गांधी जी और लाल बहादुर शास्त्री की आज जो है जन्म दिवस है, उनकी यौम पैदाइश है। और हमें इस दिन अपने बुज़ुर्गों से सीख लेते हुए उन बुज़ुर्गों को याद करना चाहिए और जो उन्होंने कार्य किया है हमारे भारतवर्ष के लिए, उसके लिए लोगों को जानकारी होनी चाहिए कि लाल बहादुर शास्त्री जी हमारे प्रधानमंत्री रहे, उनका कार्यकाल कैसा रहा और जो हमारे गांधी जी थे उन्होंने देश के लिए अपने जीवन का बलिदान कर दिया। तो ये दोनों ही महापुरुष हमारे लिए एक प्रेरणा स्रोत हैं और हम उनके जीवन से बहुत कुछ सीख सकते हैं।
सर, जैसे कि आप एक शायर हैं, तो आप इन अपने शायरी के माध्यम से कुछ कहना चाहेंगे हमारे दर्शकों से?
देखिए, मैंने अपनी शायरी के माध्यम से हमेशा अपने नौजवान दोस्तों से और दर्शकों से हमेशा ये कहने की कोशिश की है कि हमारा देश इतना खूबसूरत देश है। मैंने अपने एक देश के लिए सबसे पहले एक शेर कहा था कि रंग रंग के फूल हैं इसमें, कितना हसीं गुलदान है ये, रंग रंग के फूल हैं इसमें, कितना हसीं गुलदान है ये, शान है इसकी सबसे निराली, मेरा हिंदुस्तान है ये। मेरा देश बहुत ही खूबसूरत है। और जो आज हम लगातार जो बच्चे हमारे जो मोबाइल्स की नज़र हो गए हैं, तो मैं सभी अपने नौजवानों से कहूँगा और आने वाली जो हमारी नई पीढ़ी है उनसे कि जो हमारे बुज़ुर्ग, हमारे पूर्वज जो हैं वो हमारे बीच से गुज़र गए हैं, तो उनकी जो जीवनी है, जो उनकी जो उनकी बायोग्राफी है उसको ज़रूर वो पढ़ें, जिससे कि हमारे अंदर भी एक जज्बा हो, एक जोश हो, देशभक्ति के लिए हम भी कुछ कर सकें। मैंने चार पंक्तियाँ कही थी गांधी जी के लिए कही थी, तो वो पहले आपको समर्पित करता हूँ आपके चैनल के माध्यम से, और शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने आज मुझे याद किया अपने चैनल पे। तो वो पंक्तियाँ सुन लीजिए कि दिखा दे रोशनी जो फिर मिटा दे बुग़्ज़ नफ़रत को, दिखा दे रोशनी जो फिर मिटा दे बुग़्ज़ नफ़रत को, कोई इंसान ढूंढे से हमें ऐसा नहीं मिलता। और खुदा ही बस निगहबां हैं हमारे मुल्क का यारो, खुदा ही बस निगहबां हैं हमारे मुल्क का यारो, हज़ारों गॉड से मिलते हैं गांधी सा नहीं मिलता। और चार लाइनें लाल बहादुर शास्त्री जी के लिए और कहना चाहता हूँ कि है अभी वक्त बिखरने से बचा ले ख़ुद को, है अभी वक्त बिखरने से बचा ले ख़ुद को, वरना कौमों की तबाही के बहाने हैं बहुत। और अपने बच्चों को बुज़ुर्गों की किताबें पढ़वा, इनके सफ़ात में पोशीदा ख़जाने हैं बहुत, इनके सफ़ात में पोशीदा ख़जाने हैं बहुत।
धन्यवाद सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका कीमती वक्त हमें देने के लिए।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू.
धन्यवाद। तो अभी आपने देखा हमारे साथ थे इरशाद धामपुरी जी और हमारे साथ रहे आज अनिल शर्मा अनिल जी भी। और Gandhi Jayanti और लाल बहादुर शास्त्री जी की जयंती के अवसर पर बंधन समाचार की तरफ से भी सभी दर्शकों को हार्दिक शुभकामनाएं। और इसी के साथ जुड़ रहे हैं बंधन समाचार के साथ।